25, 26, 27 अक्टूबर को जो राष्ट्रवादियों का महाकुंभ होने वाला है, the Jaipur Dialogues annual summit, वो अपनी तरह का अनूठा अनोखा है। इतने सारे राष्ट्रवादी वक्ता, चिंतक, लेखक और इतनी बड़ी राष्ट्रवादी ऑडियंस आपको एक स्थान पर संभवतः कहीं नहीं मिलेगी। इसलिए आप लोगों के लिए बहुत सारे यूनिक अवसर हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं। वो क्या-क्या हैं? आप सेशन स्पॉन्सर कर सकते हैं, आप ब्रांड प्रमोशन कर सकते हैं। हमारी बहुत सारी स्टॉल्स भी लगेंगे इस बार, क्योंकि इस बार हमने इसको पूरा एक्सपेंड किया है। इसलिए आप लोग रजिस्ट्रेशन कराएं, तेज़ी से रजिस्ट्रेशन फिलअप हो रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन तुरंत कराएं और हमें हमारी क्राउड फंडिंग एफर्ट के लिए कंट्रीब्यूट भी करें, जो कि आप ऊपर दिख रहे क्यूआर के माध्यम से कर सकते हैं। नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हमारे साथ हैं Harsh Kumar जी और हम बात करेंगे क्या चल रहा है भाई। हमारा विरोधी पक्ष जो है, विपक्ष भारत का, वो बड़ा मजबूत हो रहा है। तो ये विपक्ष के सामने थोड़ा-थोड़ा भारतीय जनता पार्टी जो है इतनी डिफेंसिव क्यों दिख रही है? क्यों नहीं इनके जो नैरेटिव्स हैं उनको स्ट्रांगली टेकअप करती है? ऐसा तो नहीं है कि हमारे जो भारतीय जनता पार्टी लोग हैं वो सब ऊपर से गाइडेंस की प्रतीक्षा करते रहते हैं और नैरेटिव जो है वो निकल जाता है।
देखिए, आपके सवाल में जवाब है कि भारतीय जनता पार्टी विपक्ष के नैरेटिव पर इतना डिफेंसिव क्यों रहती है। जब आप डिफेंसिव रहेंगे तो नैरेटिव ऑलरेडी सक्सेसफुल हो जाता है। वो कहते हैं ना कि क्या जो मौन होता है वो उसकी मंजूरी होता है कि हाँ भाई ये बात सही कही जा रही है। और अभी देखिए कि दो महीने के केवल जून में तो सरकार बनी है, जुलाई और अगस्त, सितंबर तीसरा महीना चल रहा है, तीसरे महीने में ही सब इतनी चीजें बड़ी तेजी से हो गई जिसकी हमें उम्मीद थी कि शायद इन सब इस परिस्थिति के आने में हमें छह महीने साल भर लगेगा। ये पहले महीने से ये सब कुछ होने लगा है। अब आप जब और देखिए मुझे तो इसमें एक बात और भी लगती है, ये जो संघ वाले हैं ना, समय समय पर जो संघ के अपने मोहन भागवत जी और ये सब बयान दे देते हैं कि साहब ये है वो है, घमंड है, देवता खुद को नहीं समझना चाहिए हर इंसान को। मुझे लगता है कि ये सब चीजें भी जो है ना, ये ये विपक्ष के और उन सबको मजबूत करने वाली चीजें हैं। भाई मेरा तो मानना ये है कि आपके अगर डिफरेंसेस हैं तो मिल बैठ के अपना निपटा लो। बयान देने से क्या फायदा है कि आप खुलेआम बयानबाजी इस तरह से कर रहे हो।
वो तो वो तो ये है कि साहब उनका कहना है कि साहब वो बड़े बड़े लोग जो है वो सुनते ही नहीं है, तो हमें पब्लिक में बयान देना पड़ता है।
नड्डा।
नहीं, अब मुझे, अब देखिए, अगर संघ के साथ इनकी ये स्थिति हो रही है तो फिर तो आप समझ लीजिए कि क्या हो रहा है। अभी फिर इन्होंने वहां तीन दिन की जो पलक्कड़ में जो बैठक की केरल में, जिसमें कोऑर्डिनेशन के लिए कहा जाता है कि संघ और संगठन के बीच की जो कोऑर्डिनेशन है उसे बनाने के लिए, तो फिर ऐसे उन कार्यक्रमों का फायदा क्या? उसके बाद तो कम से कम इतना तो तय होना चाहिए था कि भाई हम खुलेआम अपने डिफरेंसेस इस तरह से नहीं शो करेंगे। चलिए, माना कि जेपी नड्डा का जो बयान है उससे बड़े सब लोग दुखी हैं कि साहब जेपी नड्डा ने ये कह दिया कि हमें संघ की जरूरत नहीं है, तो उसे सॉर्ट आउट कर लो बैठ के और उनसे कहो कि भाई देखिए अब आप ये मत कहिए और कुछ नहीं, कम से कम बीजेपी में यही कह देते कि भाई नड्डा साहब का कार्यकाल पूरा हो गया, नया अध्यक्ष क्यों नहीं बनाते, जो जो काम संघ को सही मायने में करना चाहिए कि अब भाई अगर आपको ये पसंद नहीं था या जेपी नड्डा के बयान से संघ के और इनके मतभेद जो है वो सब उजागर हुए हैं, तो फिर ये डिमांड करनी चाहिए थी कि भाई इनको बदल दो, शिवराज सिंह चौहान या किसी और सीनियर लीडर को आप पार्टी का अध्यक्ष बनवाओ। उस पर कोई बात नहीं कर रहा है, बस आप उधर मोहन भागवत जी बयान दे देते हैं। आपको पता है कि नरेंद्र मोदी तो बोलते ही नहीं इन सब चीजों पे, उनका तो कोई बयान कभी आता ही नहीं इस तरह के मामलों पे। लेकिन ये सब एक वन साइडेड हो जा रहा है। मुझे लग रहा है कि इससे विपक्ष का जो आप कह रहे हैं ना कि नैरेटिव बनाने का और उनका जो हौसला बढ़ रहा है उन्हीं चीजों से बढ़ रहा है। अब आप बताइए, जब योगी आदित्यनाथ के खिलाफ ये स्वामी ये के, केशव प्रसाद मौर्य और ये सब लोग जब हल्ला मचाए हुए थे चुनाव के एकदम बाद, और फिर वो दिल्ली में मीटिंग हुई और उसके बाद जब योगी जी ने अपनी कहानी शुरू की आके, तो उसके बाद सारा नैरेटिव ढेर हो गया। फिर उल्टा ही केशव प्रसाद मौर्य और ये सब डिफेंसिव नजर आने लगे। तो वो उस तरह का कुछ स्टैंड लेना चाहिए ना पार्टी को, तभी तो आप विरोधियों की जुबान को चुप करा सकते हैं, वरना तो ऐसा लगेगा कि वो स्टेज सेट कर रहे हैं और आप उन पे डांस कर रहे हैं उनके विरोधियों के हिसाब से।
देखिए, ये लगातार ये देखा जा रहा है कि कई सारी चीज़ें जो हैं जिसपे इन्होंने नैरेटिव सेट किया और इन्होंने जैसा उन्होंने चाहा, लेटरल एंट्री की बात ले लीजिए, वो इजरायली फिल्म फेस्टिवल था उसकी बात ले लीजिए, और और भी छोटे-मोटे कंगना
हम्म। हाँ। हाँ। कंगना वाला मामला है, कंगना वाला मामला भी बड़ा इसी तरह का है, नेटफ्लिक्स वाला मामला भी।
कंगना वाला ले लीजिए, वो आपका बृजभूषण शरण वाला मामला ले लीजिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, ब्रजभूषण शरण वाले में तो आ, मेरा मानना है कि इन्हें डिक्लेयर कर देना चाहिए था कि स्टार कैंपेनर होंगे हमारे ब्रजभूषण हरियाणा के लिए।
तो बड़ा मतलब ये जो है ये दुविधा कहें इसको या इसको एक प्रकार से रक्षा की मुद्रा, रक्षात्मक मुद्रा, क्या कहें आप इसको, क्या देखते हैं?
नहीं, ये देखिए, मुझे लग रहा है कि जैसे वो Test Match में होता है ना कि कोई बॉलर बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है तो उसे उसे थकाओ, रन ही मत लो उस पर। तो अब ये मुझे लग रहा है कि कहीं मोदी जी ने वो स्ट्रेटजी तो नहीं अपना ली कि साहब ये जितनी बॉलिंग करनी है इन्हें कम कर लेने लो, थकाओ इन लोगों को। तो कहीं हो सकता है कि उनकी प्लानिंग कुछ इस तरह की हो। ये सब बातें आप हमें पब्लिकली तो पता लगती नहीं है, हम तो सब जो है वो अपने अंदाजे पे चलते हैं, जो चीजें होती हैं उस पर अपना नैरेटिव बनाते हैं। हो सकता है कुछ मोदी जी का ऐसा गुप्त प्लान हो। अभी देखिए जैसे कुछ चीजें हैं ना वो सामने नजर आती हैं, जैसे अमित शाह का मैंने देखा कुछ कुछ पिछले दो तीन महीनों में अमित शाह को लेके बड़ा एक वो चला के साहब यूपी में गड़बड़ हुई, अमित शाह ने ये कराया वो कराया, वो सब बातें आई। अब देखिए जो जम्मू कश्मीर का चुनाव हो रहा है उसमें अमित शाह जो है एकदम फ्रंट पे है, मेन लीड कर रहे हैं सारी चीजों में, और कई जगह बोल चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस अटेंड कर चुके हैं, बहुत सारी चीजें हो चुकी हैं। तो मुझे लगता है कि, और देखिए अभी रिपोर्ट छपी है अखबारों में कि हर सीट पर जो है आठ आठ दस दस निर्दलीय उतार दिए हैं। तो स्ट्रेटेजी ऐसे भी तो होती है ना। उमर अब्दुल्ला पहले कह रहा था कि मैं एक ही सीट पे लड़ूंगा, अब जब उसे देखा कि उसे घेर लिया और उसके सामने वो सारे उतार दिए हैं उनके जो चेले चपाटे हैं मैदान में, तो अब दूसरी सीट पे लड़ने के लिए जा रहा है। वरना आप समझिए कि एक समय जो आदमी ये कह रहा था कि भाई मैं दिल्ली जैसा केजरीवाल जैसा मुख्यमंत्री नहीं बनूंगा, मुझे फुल फ्लेज वो चाहिए स्टेट, फिर उसके बाद वो चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार हो जाता है, फिर उसके बाद एक सीट के बजाय दो सीटों से चुनाव लड़ने लगता है। और कल तो उसका स्टेटमेंट ये था कि साहब मुझे ही टारगेट करके जो है बीजेपी सारा काम कर रही है, मुझे लोकसभा चुनाव में हरवा दिया, या गंदेरबल सीट पे मेरा घेराव कर लिया, और अब दूसरी जगह नामांकन जहां करने जा रहा है वो सीट मैं भूल रहा हूं कौन सी है, कि वहां पर भी मेरी घेराबंदी की जा रही है। आठ कैंडिडेट हैं बड़गाम, आठ आठ कैंडिडेट हैं इसके सामने, और ये हिस्ट्री है।
बड़गाम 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 बड़गाम।
अब इसमें मैं कल पढ़ रहा था एक जगह, तो उसमें लिखा हुआ कि 47% इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, ये इतिहास है जम्मू कश्मीर के इतिहास में कभी नहीं हुआ। तो मुझे तो लगता है कि भाई अमित शाह ने वास्तव में तैयारी कर रखी थी कि मैं इसको कैसे हैंडल करूंगा। तो अब हो सकता है कि मोदी जी की भी तैयारी कुछ इसी तरह की हो कि कैसे हैंडल करना है।
जम्मू और कश्मीर की इनकी स्ट्रैटेजी ये बताई जाती है भारतीय जनता पार्टी की कि भाई ये जो है वो 30-35 सीटें जो है वो निकालें जम्मू से, और बाकी इंडिपेंडेंस मिला लें और 4-5 नॉमिनेटेड होते हैं जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर करेगा, तो वो नॉमिनेट, हाँ, तो नॉमिनेटेड मिला के और उसके करके ये सरकार बनाए।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। पांच हैं। हम्म।
अब सब कुछ जो है वो जम्मू पे डिपेंड करेगा कि जम्मू कितनी देता है सीटें इनको।
हाँ, जम्मू पे है। कौन और देखिए देखिए आप ये बताइए ना, अब, अब जम्मू में तो कांग्रेस का दांव पे है ना सब कुछ।
जम्मू पे है लेकिन इसमें एक दिक्कत इनकी ये आने वाली है, जब इनकी दिक्कत ये आने वाली है कि इन्होंने 2019 से लेके आज तक लगातार जम्मू को निगलेक्ट किया और सारा का सारा ध्यान जो है वो वैली पे ही लगाया, घाटी पे ही लगाया, और घाटी के लोगों को उनका दिल जीतने में लगे रहे ये।
हम्म। हम्म। घाटी पे रखा,
और जम्मू वाले जो है, क्योंकि मैं अभी गया था जम्मू, हाँ, उनके दिल तो जिहाद का दिल जीतते हैं ना, जिहाद का दिल जीतने का बहुत पुराना हुआ, जैसे कि देहात का दिल जीता जा सकता है, आप भी जानते हो जिहाद का दिल कैसे जीता जाता है।
दिल जीतने में। अच्छा। हाँ, हाँ।
जिहाद का दिल जीतने का एक ही तरीका है, और वही इस्लाम का मतलब है। इस्लाम का मतलब होता है सबमिशन। तो जिहाद का दिल जीतने का एक ही तरीका होता है कि कलमा पढ़ लो, उसके अलावा नहीं जीता जा सकता जिहाद का दिल।
हम्म। <laughs> <laughs> हाँ।
तो ये बिहार का जो जीत रहे हैं।
अच्छा तो जम्मू में क्या देखा आपने?
तो मैं जम्मू गया था पिछले सात आठ महीने पहले गया था मैं जम्मू।
जम्मू में? अच्छा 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 अच्छा।
तो वो जम्मू में जितने भी थे, जिनके ग्रुप्स में मिला, वहाँ पे देखिए सत्तर प्रतिशत तो आबादी जो है वो जनरल कास्ट की है। और उसमें आप डोगरा है वहाँ पे और डोगरा क्षत्रिय है, ब्राह्मण है, वैश्य है, पंजाबी पंजाबी है, सभी मिला के तो वो बिल्कुल निराश थे।
हम्म। हम्म। पंजाबी बहुत हैं यहाँ। हम्म।
उनका कि कुछ भी नहीं कर रहे।
हाँ।
यहाँ तक कि जब ये यहाँ वहाँ पर जब हिंदुओं की हत्या हुई तो उनसे मिलने के लिए आए अमित शाह और जम्मू में आके अचानक पता नहीं क्या हुआ उनको उनको लगा कि पता नहीं जिहादी नाराज हो जाएंगे तो वहीं से वापस चले गए, वहां तक नहीं गए। तो जम्मू वाले जो हैं वो उनको ने आपको बता दिया वैसे तो जम्मू वालों ने लोकसभा चुनाव में, लोकसभा चुनाव में इनको जीत तो गए ये दोनों सीटें जम्मू की, लेकिन 20-25 परसेंट वहां पर इनकी वोट कम हुआ।
हम्म।
तो अगर वो 20-25 परसेंट वोट कम हुआ है तो अब ये क्या करेंगे? अब ये बात भी सही है कि भाई उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है।
मैं यही यही मैं कहने वाला था भाई, करना करेंगे क्या लोग वो वहां पे कांग्रेस को वोट देने का मतलब फारूक अब्दुल उसे अमर उमर अब्दुल्ला को सीएम बनाना है।
और ये ले, लेकिन जो वहां की जो 43 सीटें हैं उनमें से कोई तीस तीस बत्तीस ही ऐसी हैं जहां आप हिंदुओं के वोटों से जीत सकते हैं, क्योंकि कुछ एरिया जो है रामबन हो गया या आपका डोडा किश्तवाड़ हो गया, वहाँ पे हेवी मुस्लिम पॉपुलेशन है।
हम्म। हम्म।
पहले वो जीती है, भारतीय जनता पार्टी जीतती रही है, लेकिन वो तब जीतती थी जब जबरदस्त कॉन्टेस्ट हो जाता था एनसी और पीडीपी में।
हम्म।
तो एनसी पीडीपी जब उनके वोट बढ़ जाते थे तब इनका हिंदू कैंडिडेट जीत जाता था, ऐसा हुआ है।
पीडीपी वीक है इस बार बहुत। हम्म।
और ऊपर से जो है वो आपका जो पुंछ एरिया है, पुंछ राजौरी एरिया है, उसमें बहुत सारी रिजर्व सीट आ गई हैं, ट्राइबल रिजर्व हो गई हैं। तो मेरा जो अनुमान लग रहा है तो बेस्ट परफॉर्मेंस इनकी तीस से ऊपर नहीं जाती। आज से पहले जो बेस्ट परफॉर्मेंस थी वो पच्चीस थी, तब खैर इनके पास सैंतीस ही वहाँ हुआ करते थे। अब सैंतीस से बढ़ के तैंतालीस हो गए, छत्तीस से बढ़ के तैंतालीस हो गए, सात सीटें बढ़ी है वहाँ इनकी। तो उसमें तीस से ज़्यादा नहीं आती, तो आपको पंद्रह चाहिए, कम से कम दस बारह तो चाहिए। पीडीपी साउथ कश्मीर में बहुत स्ट्रांग है।
नहीं उसमें उस उस उसका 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 मुझे लग रहा है कि उस उनकी इनकी स्ट्रेटजी यही है कि जैसे राशिद वाली पार्टी है, उसने नौ कैंडिडेट या दस कैंडिडेट अभी तक उतारे हैं दोनों राउंड राउंड में, राशिद इंजीनियर वाली।
पीडीपी हम्म।
तो मेरा मेरा ईमान इन, इनकी जो थिंकिंग है वो इस तरह की है कि एक तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बना जाए, उनकी सीट जो है वो उन, उनकी सीट जो स्ट्रोंग है, जो जहाँ से उनकी सीटें कम कराई जा सकती हैं, वहाँ पे राशिद जैसी या ऐसी जो फोर्सेज हैं जो मैदान में आ रही हैं। महबूबा ने तो कल कह ही दिया कि ये इनकी प्रॉक्सी पार्टी है राशिद वाली, उसने तो साफ कह दिया कि ये इनकी प्रॉक्सी पार्टी है और ये बीजेपी वाले इसे मैदान में उतार रहे हैं। मुझे तो ये भी पता लगा है कि वहाँ जो रामविलास पासवान वाली और इनकी जेडीयू वाली जो है, इनके भी बताया जाता है कि कुछ जगह कैंडिडेट उतरने जा रहे हैं। पता नहीं ये कितनी सच है कितनी नहीं, लेकिन खबर छपी है कि अगले राउंड में आपको इनके भी कैंडिडेट मैदान में दिखेंगे। तो कुछ, कुछ ना कुछ तो कोशिश ये कर रहे हैं वहां पे घाटी में। देखिए वहां पे घाटी में बीजेपी अपना सिंबल पे खड़ा करके जीत नहीं सकती, तो उनका उनकी हाँ तो उनकी उनकी पॉलिसी यही है कि ऐसे ऐसे कैंडिडेट हैं जो एक हजार वोट ले लेगा, कोई पांच सौ वोट ले लेगा, तो इससे आप पांच छह हजार वोटें काट सकते हैं।
सवाल ही नहीं पैदा होता। हम्म।
तो क्या होगा कि जीत और हार, हार का जो मार्जिन रहता है, छोटी सीटें आपको तो पता है कि हर सीट पे वहां ऐसे ही है बीस पच्चीस तीस हजार का जो है वो टोटल गेम है, जो परसेंटेज वगैरह भी देखेंगे उस उतने हिसाब निकल के आएगा, जो पोलिंग आएगा फिफ्टी परसेंट भी अगर देख ले तो। तो उसमें मुझे लग रहा है कि बीजेपी खेल करने की कोशिश कर रही है। और फिर नेगोशिएशन देखिए, जब चुनाव के नतीजे आ जाते हैं ना, फिर आप उस, आप, आपको ये तय करना होता है कि मैं किसको समर्थन दे सकता हूं और किससे समर्थन ले सकता हूं। निर्दलीय, आपने बिल्कुल सही कहा कि दस पंद्रह जो है इन्हें टोटल चाहिए, तो मैक्सिमम निर्दलीय की इनके टारगेट रहेंगे कि निर्दलीय को किसी तरह निकलवाया जाए। अब ये तो पहले राउंड के मतदान के बाद पता लगेगा कि वो जो योजना है इनकी वो किस तरह से एग्जीक्यूट वहां पे ये कर रहे हैं। लेकिन लग रहा है कि घाटी में अभी जो बयान इनके उमर अब्दुल्ला वगैरह के आ रहे हैं, मुझे लग रहा है कि ये नर्वस हैं। और देखिए कांग्रेस वाले यहाँ जम्मू में ही तो लड़ेंगे, Rahul Gandhi तो विदेश चला गया, अभी पहले चुनाव चरण का मतदान होने वाला है एक सप्ताह में, और वो Rahul Gandhi वहां चला गया है अमेरिका। तो इनके तो कांग्रेस वालों की तो समस्या ये भी है कि इनका कोई कैंपेन करने वाला, कोई प्रचार करने वाला कोई आदमी है भी नहीं इनके पास। अब इनके तो अभी देखना आप मोदी जी और ये सब शुरू हो जाएंगे जाने, हो सकता है योगी जी वगैरह का भी दौरा कराया जाए। तो ये तो माहौल <laughs> नहीं, क्या बात कर रहे हैं आप, योगी जी का कश्मीर में जरूर दौरा होना चाहिए <laughs> एक आध दफा।
योगी जी कश्मीर में क्या करेंगे?
<laughs> अच्छा आप बताइए, क्या योग मतलब सारे देश में योगी जी का जलवा है, कश्मीर में क्या, जम्मू में तो कम से कम योगी जी को भेजा जाए।
जम्मू हम्म। जम्मू में तो पक्का साहब, जम्मू को तो, जम्मू को तो हिला देंगे योगी जी।
हाँ। <laughs> हाँ, तो मेरा मानना है कि यहाँ चार पांच रैलियां हो, देखिए टारगेट इनका यही रहेगा कि जम्मू में स्ट्रांगली लड़ा जाए और वहां पे इनकी वोट कटवाई जाए, निर्दलियों को सपोर्ट किया जाए। वो आपको तो पता ही है कि किसी को हरवाना होता है, आप तो निर्दलीय भी चुनाव लड़वा के हरवाए जाते हैं। हमने तो ऐसे देखे हैं दस दस के साथ ठाकुरों के दस हजार वोट कटवाने हैं, दे दिया किसी ठाकुर को, जेल में से निकाल लाए, उसको टिकट दे दिया, दस हजार वोट ले लिए उसने, जीत गया।
वोट कटवा दिए उसके। तो कुछ इसी तरह की स्ट्रेटेजी है।
वैसे तो अब आपके मित्र जो हैं केजरीवाल जी, वो क्या करने वाले हैं हरियाणा में, ये तो बता दीजिए, अभी तक लेटेस्ट क्या है तो?
हम्म। केजरी केजरीवाल की तो मुझे लग रहा है संजय जी जो स्थितियाँ चल रही हैं, मुझे तो लग रहा है कि हफ़्ते दस दिन में जमानत होने वाली है केजरीवाल की।
हम्म।
अब जेल में कोई नहीं रहा। अभी कल एक और को हुई है, वो क्या नाम है, मैं नाम भूल गया उसका, वो भी बहुत समय से अंदर जेल में था, उसकी भी जमानत हो गई है। और ये विजय नैयर वैयर सारे बाहर आ चुके हैं। केजरीवाल का तो बचा ही कोई नहीं है जेल में। और ये तो बीजेपी के लिए बड़ा फ़ायदेमंद हुआ है, ये जो 20 कैंडिडेट उतार दिए हैं केजरीवाल ने, ये तो बीजेपी का फ़ायदा होगा इसमें।
वैसे केजरीवाल की कोई हैसियत तो है नहीं, कोई जाटों के वोट तो वो काट नहीं सकता।
नहीं नहीं नहीं, वो तो वो तो वो तो कहानी है ही नहीं। खैर जाटों वाली वोट का तो है ही नहीं। जाट तो केजरीवाल को क्यों वोट देगा? वो अपना हुड्डा को देगा या फिर बीजेपी का कोई कैंडिडेट जाट कैंडिडेट होगा उसको देगा, या फिर आईएनएलडी को देगा, या जेजेपी दुष्यंत चौटाला को देगा। केजरीवाल को तो सवाल ही नहीं उठता।
तो फिर तो केजरीवाल के जो कैंडिडेट हैं वो वोट कांग्रेस के थोड़ी काटेंगे। कांग्रेस तो जाट पार्टी की तरह लड़ रही है इस बार।
देखिए देखिए ये ये भी एक मेरा मानना है कि ये एक टेस्ट है। अभी ना आप जानते ना हम जानते कि केजरीवाल का वोटर हरियाणा में है कौन और है भी या नहीं। पता लगा सबको पाँच पाँच सौ सात सात सौ वोट मिले, तो फिर तो कुछ मतलब ही नहीं रहा, फिर तो वो शून्य है, कोई बात ही नहीं है इसकी। लेकिन देखिए इसमें क्या था, इसमें तो यहाँ पे किस्सा तो सीधा वही था दिल्ली वाला। उसने कहा कि अगर मैं इनसे सीट मांगूँगा तो फिर ये कांग्रेस वाले दिल्ली में मेरे से मांगेंगे कि तुमने हमने हरियाणा में नहीं दी, तुमने हमें, हम तुम्हें दिल्ली में क्यों दें। खत्म, चुनाव का कोई संभावना ही नहीं बनने की आगे। हालाँकि मना कर चुके हैं दिल्ली में तो होना ही नहीं है। लेकिन वो जो बात चल रही थी ना कि Rahul Gandhi ने कह दिया था कि भाई इनको दे दो अभी मीटिंग में जो इनकी टिकट फाइनल करने वाली हुई ये
और द, और उनको दे दो और कह के चले गए अमेरिका।
हाँ <laughs> वो कह के चला गया अमेरिका। तो वो Rahul Gandhi तो यही कह के गया होगा ना कि कह ले, कह दो इनसे फिर जो है दिल्ली में भी ले लेना दस पाँच सीट इनसे, ये कह के गया होगा।
भाई देखो, वो जो हुड्डा है ना, वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वो Rahul Gandhi को वाकई पप्पू मानता है।
केजरीवाल कहाँ देगा, दिल्ली में कैसे दे देगा?
उसकी जितने भी एक्शंस हैं उससे आप देख लो, वो Rahul Gandhi को कुछ नहीं समझता है।
वो तो पहले से नहीं समझता संजय जी।
जैसी चाहता है वैसी चलाता है। पूरे लोकसभा इलेक्शन में उसने जैसी अपनी चाहिए वैसी चलाई। शैलजा को उठा के अंबाला से पटकवा दिया सिरसा, ये तो ठीक है, शैलजा ने अच्छा चुनाव लड़ दिया, वो जीत गई सिरसा।
हाँ। हम्म।
अब कह रहा है कि नहीं, एमपी को टिकट नहीं लेने दूँगा। और आज आपने देखा होगा, हमारे वो कह रहे थे कि शाम तक शैलजा बताएगी आपको, ये खट्टर साहब कह रहे थे कि शाम तक आपको शैलजा का भी बयान आ जाएगा।
<laughs> इनका जो ये बैठ गया है ना, नहीं नहीं
शैलजा के बयान देने से कुछ नहीं होता, शैलजा के बयान देने से। देखिए आपने बात बिल्कुल सही कही कि हुड्डा जो है उन्हें पप्पू मानते हैं।
नहीं बयान की बात
दरअसल हुड्डा कांग्रेस में कांग्रेस में सिर्फ़ एक आदमी की सुनते हाँ,
देखो, मैं आपको एक एक मिनट मैं बात पूरी कर मैं पूरी बात कर लूँगा अपनी थोड़ी सी। देखिए, हुड्डा का कोई भी कारण हो, जिस कारण से उसने दस जनपद की नस पकड़ रखी है।
हम्म,
आप याद कीजिए अशोक तंवर की,
हाँ। हाँ हाँ हाँ
ध्यान है ना अशोक तंवर का?
हाँ हाँ प्रदेश अध्यक्ष था।
मतलब जो आजकल जो शैलजा को अ, अ, अपने कंधे पे उठाए घूम रहे हैं Rahul Gandhi, अशोक तंवर को इससे भी ज्यादा अपने सर पे बैठा के घूमते थे।
हम्म, हाँ हाँ वो तो उनका आदमी था।
हाँ, लेकिन हुड्डा के कारण वो कांग्रेस छोड़ के गया अल्टीमेटली।
हुड्डा तो ये करता है, किरण चौधरी को नहीं भगवा दिया उसने।
किरण चौधरी को भगवा दिया, ये शैलजा को भी भगवा देगा, आप देखते रहो।
नहीं, वो आपने कही ना दस जनपद वाली जो नब्ज वाली बात कही है, मैं उस मैं भी वही बात कहने वाला था, आपने मेरी बात जब भी रोक दी। मैं कह रहा था कि वो का, कांग्रेस पार्टी में हुड्डा अगर किसी की सुनता है ना, सोनिया गांधी, बस वो सोनिया गांधी से बात करता है सीधे, इन्हें तो वास्तव में बच्चे ही मानता है वो। और सोनिया गांधी के लिए तो देखिए बहुत लोग जानते हैं इस बात को कि जो रॉबर्ट वाड्रा के लिए किया है हुड्डा ने हरियाणा में, सोनिया गांधी तो उसकी कर्जदार, और दामाद जो है वो बहुत से हमारे तो हिंदुओं में तो दामाद को बेटे से भी प्यारा मानते हैं। सोनिया पता नहीं किस तरह से लेती हैं रॉबर्ट वाड्रा को, तो उनके लिए जो उन्होंने हेल्प की जब वो दस साल चीफ मिनिस्टर रहे, तो उसी समय का कुछ इनका है जो आप कहते हैं ना कि जो नब्ज है हुड्डा के पास, वो है। वहां तो वन मैन शो है। और मैंने देख, मैं मैंने पूरे देश में कहीं भी कांग्रेस में ऐसी स्थिति नहीं देखी। वहां पे अशोक गहल, अशोक गहलोत के सामने सचिन पायलट तो था कम से कम, यहाँ कुछ है ही नहीं कहानी। पिछली बार आपका याद, आपको याद होगा पिछली बार वाले चुनाव थे हरियाणा के, उसमें तो अंतिम समय तक फाइनल नहीं होने दिया था कि भाई टिकट कौन बांटेगा। वही अशोक तंवर वाला वो सब लफड़ा चल रहा था, वहां पे Rahul Gandhi अड़े हुए थे। और एक महीने पहले सोनिया गांधी ने कहा था हुड्डा को कि भाई आप ही करोगे फाइनल, और देखो तीस सीट जीत ली थी कांग्रेस ने, एक महीने में ही हुड्डा ने क्या करके दिखाया था। लेकिन संजय जी एक बार बताऊं मैं आपको, हाँ
ये दिखा दिया ना हुड्डा ने। हुड्डा ने कहा केजरीवाल को नहीं दूंगा सीट, नहीं दी उसने।
हाँ नहीं नहीं,
हमारे Rahul Gandhi जो है वो अपना अनुरोध करते रह गए, वो हुड्डा ने नहीं दी। तो इसीलिए तो
लोकसभा में एक दिलवाई, पता नहीं वो कैसे दिलवाई थी लोकसभा में भी, वो दिल्ली के एवज में दी होगी, कुरुक्षेत्र वाली।
लोकसभा में हुड्डा को मैटर नहीं करता था ज़्यादा।
हाँ, वहाँ उसके लिए तो केवल रोहतक सीट इंपॉर्टेंट थी।
बस उसके लिए केवल रोहतक चाहिए थी, बाकी सब बोनस में आ गई उसकी जो भी आई वो।
<laughs> सही बात।
वो तो चाहता भी नहीं था कि शैलजा जीत जाए, तो सिरसा से शैलजा जीत गई, अम्बाला जीत गई है, रोहतक जीत गए और बाकी बोनस में जीत गए। हिसार भी बोनस में जीते हैं वो।
हिसार में तो बीजेपी का कैंडिडेट ही बकवास था।
हम्म।
बीजेपी ने वो खुद सीट हारी है हिसार वाली तो। आप दूसरी पार्टी से लेके आ रहे हो, पार्ट कैंडिडेट बाहर से लेके आ रहे हो।
हिसार और सोनीपत, हिसार सोनीपत तो ये बोनस में जीते हैं, बाकी वो जीतने का कोई होता नहीं, तो बीजेपी के कारण सोनीपत का कैंडिडेट पता नहीं क्यों चेंज कर दिया।
हाँ।
तो ये चक्कर है सारा का सारा। तो अब ये बताया कि साहब हमारे राहुल बाबा जो है वो बहुत एक्टिव हैं इस समय, आप जानते हैं, यूएस घूम रहे हैं। जब यूएस जाते हैं तो उनकी जिह्वा पर कोई दूसरी ही देवी बैठ जाती है। हम्म, मैं सरस्वती देवी नहीं, सरस्वती नहीं, सॉरी सॉरी नहीं, सरस्वती नहीं बैठ, ना ना ना, ना, जो भी जिस तरह की बातें कर रहे हैं कि वो देवी सरस्वती तो नहीं हो सकती, कोई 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 पिशाचनी विशाचनी बैठ जाती हो बात अलग है।
हाँ, वो नहीं, सरस्वती भी बैठ सकती है। नहीं नहीं, सरस्वती बैठ सकती है। नहीं नहीं नहीं, सैम पित्रोदा ने कह दिया है ही पप्पू नो मोर। अब जो है सरस्वती बैठने लगी है, सैम पित्रोदा ने कह दिया। लेकिन आप ये बताइए संजय जी, हमें एक चीज समझ में नहीं आई।
तो उनकी जिह्वा पे जो भी पिशाचनी बैठी हुई है वो आप देख रहे हैं।
हाँ, नहीं लेकिन आप हमें आप, आप हमें एक बात बताइए, Rahul Gandhi का कल आपने वो सुना जो बोला है वो वहां पे, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और जो टेक्सास में बोला है, सुना है आपने वो?
तो वो जिह्वा पे जो मैं नहीं, मैं, मैं इस पे तो हाँ। हाँ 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 बोला।
देखा आपने? उसमें देखा कुर्ता पजामा और जैकेट वो पहने हुए था Rahul Gandhi. आप याद करो अभी पिछले साल जब Rahul Gandhi गया था अमेरिका, सेम कुर्ता पजामा और जैकेट पहन के उसने वो प्रोग्राम अटेंड करा था। मैंने दोनों के फोटो निकाले, सेम डिटो वही कुर्ता पजामा था उसका। अब मुझे लगता है कि वो कुर्ता पजामा उसने सैम पित्रोदा के पास रख दिया है, वो ड्राई क्लीन करवा के <laughs> तो वो ड्राई क्लीन करवा के जो है वहां तैयार रखता है। अब बताइए Rahul Gandhi इंडिया में तो घूमता है कार्गो पैंट और व्हाइट टी शर्ट में, और वहां जाके कुर्ता पजामा पहन लेता है।
हम्म।
पार्लियामेंट में भी आप बताइए कुर्ता पजामा पहन के कितने साल से नहीं गया Rahul Gandhi. आप बताइए लास्ट टाइम कोई उसका वीडियो उठाइए कि कुर्ता पजामा पहन के गया हो, गया है पिछले तीन साल में?
आजकल तो आजकल तो आजकल तो वो मैको इमेज दिखाता है ना, आप जैसी टी शर्ट पहनता है।
नहीं तो मैं कह रहा हूं कि वहां क्यों नहीं दिखाता अमेरिका में?
वैसे आपकी टी शर्ट आपकी टी शर्ट का पता नहीं, उसकी टी शर्ट तो सुनते हैं पंद्रह बीस हजार की आती है।
पच्चीस हजार की है साहब।
मेरी तो ऐसी है 1400-1500 रुपए वाली।
25,000।
<laughs> मेरी तो सिंपल सी है, पोलो टी शर्ट। <laughs> वो तो 25,000 रुपए की पहनता है, पता नहीं कौन सा बर्बरी कौन सा ब्रांड है वो, उसकी पहन।
हाँ, वो है वो बर्बरी ब्रांड बहुत तगड़ा ब्रांड है साहब।
हाँ हाँ।
तो वो पहनता है उसी की कभी व्हाइट पहन लेता है, कभी ब्लू पहन लेता है, लेकिन ब्रांड
नहीं, मेरा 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 सवाल यही है कि देखिए उसने कैसे किया। यहाँ तो जब तक रहा व्हाइट टी शर्ट में घूमता रहा, अमेरिका की जब फ्लाइट पकड़ी तो रात को ब्लू पहन ली, और जब वहाँ प्रोग्राम में पहुँचा तो कुर्ते पजामे में आ गया।
हुँ।
मैं तो ये कहता हूँ कि अमेरिका के लोगों के सामने आपको कार्गो पैंट और टी शर्ट में जाते हुए क्यों शर्म आ रही है? वहाँ क्यों नेता बन के और कुर्ता पजामा पहन के आप इंडियन दिखने की कोशिश करते हो?
नहीं, मैं मैं बता रहा हूँ उसको।
वहाँ भी दिखाओ अपनी इमेज।
मैं कारण बता रहा हूँ आपको।
जी बता, यही तो पूछ रहा हूँ मैं आपसे, कारण बताइए।
और कारण ये है कि वो अमेरिका में जाके उसको जो है 25,000 की जगह 50,000 की पहननी पड़ेगी क्योंकि वहाँ सारे पुरुष पहनते हैं उसी तरह की शर्ट।
हम्म।
तो अलग दिखने के लिए उसको अच्छा वो 50,000 की पहनेगा तो इंडिया वाले ट्रोल कर देंगे। तो इसलिए सेफ है कि कुर्ता पजामा पहनो।
नहीं, दरअसल हम मजाक में ले जा रहे हैं इस बात को। अगर आप वहाँ पे जाके कुर्ता पजामा नहीं पहनेंगे ना तो आपका वैलिडेशन नहीं होगा।
हुँ।
आपको नेता के रूप में कि आप एक लीडर हैं और वो भी इंडिया में लीडर हैं, तो आपको वैलिडेट नहीं करेंगे। हकीकत बता रहा हूँ मैं आपको, इसका इसकी वजह यही है। इसलिए मैंने देखा है ये कहीं भी गया है, एक आध बार लंदन में जरूर इसने बंद गले का सूट वगैरह पहना, वरना हर जगह इसने कुर्ता पजामा और जैकेट पहना है। लेकिन वो रहता वहीं है, सैम पित्रोदा लेके बैग में वो लंदन भी पहुँच जाता है, <laughs> पेरिस भी पहुँच जाता है, वो छोड़ वहीं आता है। इंडिया में तो Rahul Gandhi ने कुर्ता पजामा पहनना बंद कर दिया। इवन पार्लियामेंट में भी वो जो है ड्रेस कोड, मेरा मानना है कि ये एक तरह का ड्रेस कोड ही है कि आप पार्लियामेंट में आ रहे हैं, कम से कम वहाँ तो आप कुर्ता पजामा जो भारतीय परिवेश है उसमें आए। लेकिन Rahul Gandhi ने जिद उठाई हुई है कि वो ऐसे वो डोले वोले दिखा के ना, वो नरेंद्र Modi के सामने वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने की कोशिश करता है। जब तो जूडो भी खेलने गया था अभी, जिसमें भारत जूडो यात्रा निकलने वाली थी, वो क्या थी? <laughs> बच्चों को पटक रहा था जिसमें उठा उठा के।
<laughs> लेकिन लेकिन साहब बातें तो गज़ब की कर रहा है, कह रहा है कि साहब कि देखो सिखों को पगड़ी नहीं पहनने देते हमारे यहाँ। जबकि सिखों की पगड़ी उछाली सबसे पहले उन्हीं की पार्टी ने थी।
हम्म।
आज अभी मैं देख रहा था एक कई
अरे उन्होंने तो उन्होंने जो किया है वो शब्द हमारे पास है नहीं, जिन्होंने जो किया है।
सिख सिखों ने चैलेंज दे दिया कि भाई हमसे बहस करो, वहाँ क्या बोल रहे हो तुम, आओ बहस करो। दिल्ली आने को तैयार है, दिल्ली में कर लो, चाहे वॉशिंगटन में कर लो, यूएस में कर लो, कहीं भी कर लो। आओ चैलेंज।
रा, Rahul Gandhi की Rahul Gandhi की बात पे सिख ही केवल इतना सीरियसली ले सकते हैं। उन्होंने तो, Rahul Gandhi ने तो ये भी कहा है कि भारत में जो है वो तो महिलाओं की बड़ी हालत खराब है, महिलाओं को दबाया जाता है।
हम्म बहुत बहुत ही बहुत ही खराब।
बताइए कौन मानेगा इस बात को? Rahul Gandhi की।
वह तो देखो अब Rahul Gandhi तो दलित महिला से शादी भी करने वाले हैं, आपको भी पता होगा।
नहीं, मुझे नहीं पता, क्या बांग्लादेश से खबर आई है?
अरे लीजिए।
अच्छा वो वो तो <laughs> दुबे साहब करवा रहे हैं।
सुनील कुमार शिंदे की बेटी से शादी हो रही है उनकी।
नहीं, ये ये मुझे नहीं पता। सुशील कुमार शिंदे का तो कल बुक कल बुक लॉन्च था एक, यहाँ पे बुक लिखी है उन्होंने, फाइव डिकेड्स इन पॉलिटिक्स book आ रही है।
हाँ। और उसमें उन्होंने गाली वाली दे दी, कह रहे थे कहता नहीं कि मेरी जो है वहाँ जाने से डैश डैश हो गई।
लेकिन लेकिन साहब ये ये बड़ा गजब आपने याद दिलाया कि जो हमारे देश के बड़े बड़े पत्रकार हैं जो बैठते हैं एनालिसिस करते हैं, वो Rahul Gandhi को मतलब राजनीति में सफल कराने के लिए उनकी दलित लड़की से शादी की कामना कर रहे हैं। अद्भुत है ये।
बिल्कुल। अब वो प्रणीति एमपी है उनकी और महाराष्ट्र महिला कांग्रेस कांग्रेस के काफी मतलब प्रोमिनेंट है।
ये नहीं तो बाकायदा उसका नाम उसका नाम चला है कि कहीं मैंने ये मैंने नहीं पढ़ी ये खबर, मुझे बताइए आप, मेरा ज्ञानवर्धन करें इस खबर से, मेरा ज्ञानवर्धन करें आप।
तो और क्या नाम बोल रहा हूँ ना आपको। अरे साहब आप क्या बात कर रहे हैं आप, प्रणीति शिंदे नाम है उसका, सुनील कुमार शिंदे वो एमपी है सोलापुर से,
क्या क्या खबर है ये? अच्छा, वो तो एमपी है। हाँ हाँ वो है। हम्म।
उसी का तो नाम चल रहा है। बस मास्टर स्ट्रोक, इसके बाद तो कुछ होएगा ही नहीं। अब ये अलग बात है कि मायावती जी बिल्कुल इंप्रेस्ड नहीं है।
अच्छा।
मायावती जी जितनी खाल उधेड़ रही है राहुल की, उतनी बीजेपी भी नहीं उधेड़ पा रही।
हम्म। हम्म। हाँ, मायावती का तो काफी आया है, और या मा, मायावती ने तो उस पर भी ऑब्जेक्शन उठा दिया है। ये जो एनकाउंटर हुआ जिसमें मंगेश यादव को जो मारा है यूपी में, उस पर बहुत लंबा चौड़ा बयान दिया है उसने कि आप इस तरह के अपराधियों को मारने पे जात जात पात और ये सब क्यों घसीट रहे हैं।
देखिए मायावती ने बहुत तगड़ी चीज पकड़ ली है जिसको बीजेपी ने अभी तक नहीं पकड़ा है। मायावती ने क्या कहा, मैं एक मिनट मायावती का ट्वीट ही पढ़ देता हूँ। ऐसा जबरदस्त मारा है, इसको अगर ये पकड़ लें तो इसकी सारी जातीय जातिवाद का जितना भी इसने चला रखा है ना वो खत्म हो जाए। लेकिन अब क्या होता है, देखिए क्या कह रही है मायावती जी, कह रही हैं, मायावती जी क्या कह रही हैं, अब कांग्रेस पार्टी के सर्वे सर्वा श्री Rahul Gandhi के इस नाटक से भी सतर्क रहें जिसमें उन्होंने विदेश में यह कहा है कि भारत जब बेहतर स्थिति में होगा तो हम एससी एसटी ओबीसी का आरक्षण खत्म कर देंगे।
मायावती का ट्वीट मैं हाँ,
इससे स्पष्ट है कि कांग्रेस वर्षों से इनके आरक्षण को खत्म करने के षड्यंत्र में लगी है।
उसने बिटवीन द लाइंस निकाल लिया मायावती ने।
नहीं नहीं, ये तो बोला ना उसने।
नहीं, मैंने कहा कि मायावती ने अपने मतलब की बात पिक करके उसको चला दिया।
तो ऐसे ही तो करना पड़ता है ना, इसने भी तो झूठ बोल बोल के पूरा के साहब के जो है ये ये आरक्षण खत्म कर देंगे, आरक्षण खत्म कर देंगे, पूरा झूठ ही तो था।
वो वो तो वो दरअसल वो तो ये कह वो तो ये कहना चाह रहा था कि अभी तो हम जातीय जनगणना कराएंगे और फिर जब ये लोग ठीक ठाक इनकी स्थिति हो जाएगी तो इस इन्हें आरक्षण से बाहर कर देंगे।
इनो
वो उसका सेंस ये था।
बिल्कुल नहीं, उसने वही कहा जो मायावती कह रही हैं, क्योंकि इसने भी तो बिटवीन द लाइन ही निकाला था ना कि 400 क्यों चाहिए, आरक्षण खत्म करना चाहता हूं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वह उस उससे मैं सहमत।
तो ये ये तो बिल्कुल स्पष्ट
वो चार सौ वाला जो कहानी थी। हम्म।
और बाकी आपने उनकी जो है वो देख ही लिया कि उनको इंडिया अलायंस का भी नहीं पता कि इंडिया अलायंस है कि इंडिया है, आई ए का क्या मतलब होता है, उसका भी कुछ नहीं पता उनको।
सही बात है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अजीब अजीब सी बातें वहां पे कर रहे हैं। और मुझे ये देखकर ये कोफ्त होती है कि साहब की जो जिस तरह से इसको गिराया जाना चाहिए, अभी ठीक है शहजाद पूनावाला कर लेता है या प्रदीप भंडारी कर लेता है, लेकिन जिस प्रकार से एक पॉलिटिकल आक्रमण होना चाहिए इनकी हरकतों पर, वो तो कहीं दिखाई नहीं पड़ता।
नहीं, पहले एक, एक काम और भी होता था संजय जी, जहां इस तरह के लोग बोलते थे ना, वहां पे कुछ लड़कों वड़कों को भेज के हंगामा भी कराया जाता था। ये अमेरिका में इतने सारे प्रोग्रामों में ये जाता है, वहां से बिल्कुल सेफ निकल के चला आता है ये। उस समय भी जो है ये नहीं पता लगता कि Rahul Gandhi का वहां पे कम से कम कुछ तो इसका कहीं विरोध कुछ कि भाई आप किसी आपने उस प्रोग्राम में ऐसा कह दिया भारत के बारे में, ये सारी बातें कह दी हैं, तो उसका कुछ उसे काले झंडे वंडे दिखवा दें वहां अमेरिका में जहां भी गया हुआ है। ये काम होते ही नहीं है। पहले खूब होते थे ये काम कि वहां काले झंडे दिखा दिए, फला नेता को रास्ते में रोक लिया। ये काम भी तो नहीं कराते, इनकी स्ट्रेटेजिक लेवल पर भी तो फेल हो जाते हैं ना वहां। तो जो कहानी यहाँ चल रही है वो सभी जगह चल रही है, वो तो कहेगा कुछ भी।
वहां पे भी इनकी भी तो ओवरसीज फ्रेंड्स ऑफ बीजेपी वगैरह है, लेकिन इन्होंने कुछ किया ही नहीं।
हाँ, तो मैं कह रहा हूँ उन्हें काम कराने चाहिए, इसमें लगाना चाहिए उन लोगों को।
अब आप देखिए, एक लड़के ने, एक यंग लड़के ने, जो ओरिजिनल जो उसका वीडियो है पूरा फुल, वो मैंने चलाया है।
हम्म, हम्म।
वो वहां पे जो हिंदूवादी हैं उन उनका ही वो लड़का है, वो अपने आप गया वहां पे और उसने ये सवाल पूछा और आपने देखा कि क्या हाल हो गया एक ही सवाल पे उसका। तो ऐसे दस सवाल पूछे जा सकते हैं। यूके में, यूएस में क्या प्रॉब्लम है?
हाँ।
आप क्यों नहीं आप अपने लोग वहां बैठा सकते हैं और क्यों नहीं आप इसको इस तरह से कर सकते हैं? बिल्कुल सही बात है आप।
बिठा सकते हैं। और वहां पे जो है उन कॉलेजेस, उन कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में भी ऐसी विचारधारा के लोग हैं, उनसे पूछवाया जा सकता है सवाल, बुलवाया जा सकता है, क्यों नहीं? यही तो स्ट्रेटेजी के लेवल, लेवल पे यही तो काम होता है। उस समय आप ये बताइए कि वो आपके मेडिसिन के मवाली के साथ धक्का मुक्की कैसे हुई थी? फिर हिम्मत तो नहीं है उसकी कहीं, तो वो ऐसे ही तो हुई थी वहां।
ऐसे ही है बिल्कुल।
उस समय माहौल था, सब में जोश था कि जो भी Modi के खिलाफ बोलेगा उसे बोलने नहीं देंगे यहाँ। अब है नहीं वो बात, ना आप उन लोगों को सपोर्ट करते हैं, ना उन लोगों को कुछ देते हैं, तो वो कोई क्या करेगा जब यहाँ आपके अपनी पार्टी के संगठन के लोग ही आपसे परेशान हैं।
आप तो बोलते भी नहीं ना उनके पक्ष में, खाली बोल ही दो, वो आपसे ज्यादा कुछ नहीं चाहते, वो तो आपसे वर्ड्स ऑफ सपोर्ट चाहते हैं, वर्ड्स ऑफ सपोर्ट भी नहीं देते आप।
हाँ बिल, बिल्कुल हम्म, सही बात है। आपको केवल थोड़ा सा पुश करना है, वो भी नहीं कर पा रहे।
हाँ।
तो और बाकी महाराष्ट्र में क्या हो रहा है सब? फंसा दिया आपने उद्धव ठाकरे को।
उद्धव ठाकरे तो पहले ही फंस गए थे, उद्धव ठाकरे तो फंसे ही हुए थे। उद्धव ठाकरे का तो मुझे लगता नहीं, मैंने तो वीडियो भी बनाया था इस पे कि खत्म होगी कहानी उद्धव ठाकरे की, और वो पहली और आखिरी बार सीएम बन चुके, वो फिर कभी सीएम नहीं बने। वो वैसे ही जो है अपना बेइज्जती करवाते हुए घूम रहे हैं, कभी शरद पवार के पास, कभी किसी के पास, कुछ होने वाला नहीं है। और कुछ लोग तो मेरे से ये भी कह रहे थे कि ये जो लाडली बहन वाली जो योजना शुरू की है ना उन्होंने, एक महीना हो चुका, शायद दूसरा महीना अब आने वाला है इनका, तो लोग तो ये कह रहे हैं कि इसका भी रिस्पॉन्स बढ़िया है, अंडर करंट ठीक चल रही है योजना, ये मध्य प्रदेश की तरह ही चल रही है। और अभी तो वो एक सर्वे आ गया, ओपिनियन पोल, अगर आपने देखा हो टाइम्स नाउ वालों का, तो उसमें तो बीजेपी और शिंदे मिलके ही सरकार बना ले रहे हैं, जरूरत ही नहीं है किसी की।
हम्म।
और ये ठाकरे सबसे खराब है उसमें, एनसीपी ठीक ठाक है उसमें, जो सर्वे दिखाया उन्होंने, तो ऐसा तो लगता नहीं है मुझे। वैसे तो हरियाणा के बारे में भी लोग यही कह रहे थे कि वन साइडेड है।
एक तो उसमें तो खाली उसमें उन्होंने खाली परसेंटेज दिया है ना उन्होंने, वोट शेयर ही तो दिया है।
नहीं नहीं सीट सीट नहीं, सीटें भी दी हैं, सीटें भी दी हैं।
अच्छा, मैंने ध्यान नहीं दिया।
मेरे पास नोट, मेरे पास नोटेड है, मैं आपको बताता हूँ, मैंने, मैंने नोट की हुई है, मैं बताता हूँ।
हाँ बताइए, कृपया बताइए।
थोड़ा सा दर्शकों को ये जरूर पता लगना चाहिए, क्योंकि मैंने उस पर वीडियो बड़ा डिटेल में बनाया था। इसमें महाराष्ट्र में इन्होंने बीजेपी को तो दी है 83 से 93 के बीच में, और <clears throat> शिंदे वाली शिवसेना को दी है 42 से 52 के बीच में, और अजीत पवार को दी है 7 से 12, कांग्रेस को दी है 58 टू 68, उद्धव ठाकरे को 26 से 31 और एनसीपी को 35 से 45, इस तरह से दी है।
हम्म। हम्म। उद्धव ठाकरे को कितनी दी?
उद्धव ठाकरे को दी गई 26 से 31 के बीच में, मतलब मिनिमम 26, हाँ सबसे कम ही दी है अभी।
सबसे कम।
लेकिन इसमें दरअसल ये है ना कि ये जो अभी आकलन है ना, इसमें ये तो नहीं पता ना कि कौन कितनी सीटें लड़ने वाला है, ये तो अभी डिसाइडेड है नहीं। अब ये मुझे लगता है कि या तो जो लोकसभा चुनाव का नतीजा था उसी के आधार पर इन्होंने विधानसभा वाइज इसको बांटा है, उस आधार पर शायद तय किया हो कि भाई इस लोकसभा सीट पे ये था, इस लोकसभा सीट पे ये था, तो यहाँ पे ये सीट वो लड़ सकता है, वो सीट, उस तरीके का कुछ आकलन होगा। और तो इसमें 93 और 52 अगर मिला लें शिंदे के और बीजेपी के, तो इनकी तो बन जा रही है सरकार। और आठ, आठ दस के करीब इन्होंने निर्दलीय भी इसमें दिखा दिए हैं। अजीत पवार की जरूरत ही नहीं पड़ रही है इनके हिसाब से, तो वो फालतू में ही है।
नहीं, पड़, पड़ तो रही है इनका, अगर देखें तो इनका मिड पॉइंट जो है वो मिड
नहीं, 145 तो चाहिए।
145 ही है, लेकिन मिड पॉइंट जो है वो 135 बन रहा है इनका।
हम्म। नहीं, 93 और 52, 45 कैसे बन गया?
ये, ये तो, ये तो आप अपर लिमिट देख रहे हो।
दोनों की अपर ही देख रहा हूं मैं।
नहीं, अपर क्यों देखो, मिड पॉइंट देखो।
मिड पॉइंट में दो चार पांच कम होंगी तो फिर वो एनसीपी वाला है ही, दो चार पांच कम होंगी तो।
आपको मिड पॉइंट दे। हम्म।
लेकिन फिलहाल दिखाया तो यही है कि इतनी खराब स्थिति नहीं है ना कि जैसे कह रहे थे कि बहुत बुरा हाल होगा, वो वो लोकसभा चुनाव वाली स्थिति नहीं है ना कि तीस सीटें जो है यूपीए को चली जाएंगी, वो वाली पोजीशन तो नहीं बन रही है ना, उस तरह का नहीं है।
देखिए हुआ क्या, मैं इसको थोड़ा सा आपको एनालाइज कर देता हूँ क्योंकि मैंने किया है इसकी एनालिसिस।
हम्म।
क्योंकि आप यदि देखें तो स्थिति जो है वो सबसे ज़्यादा ख़राब किसकी हुई? सबसे ज़्यादा ख़राब स्थिति इनके इसमें गठबंधन में हुई तो हमारे उद्धव ठाकरे की।
हाँ, इधर अजीत पवार की।
सबसे सबसे ज़्यादा सीटें ये लड़े थे और कुल मिला के ऐसे कितनी नौ सीटें जीते
हम्म। हम्म। हाँ।
बीजेपी के बराबर, और कांग्रेस जो है वो तेरह चौदह जीत गई उनसे कम, कम सीटें लड़के।
हम्म।
तो इनको जो भी वोट मिला है, जैसे मालेगांव का आता है आपके धुले धुले जो सीट है, धुले सीट जो जीते हैं, तो वो यही दिखाते हैं कि साहब मुसलमान वोटों ने एक मुश्त इनको वोट दिया है। इनके जो वोट थे वो सत्रह अठारह परसेंट से ज़्यादा नहीं आते थे। सत्रह अठारह परसेंट में इनके पास जो है वो तीन चार परसेंट ही बचे, बाकी सब शिंदे के पास चले गए या बीजेपी के पास चले गए। तो उनको दोनों को पता है कि वो इनके वोटों के सहारे खेल रहे हैं, तो इनको क्यों सीटें ज़्यादा देंगे? देंगे ही नहीं।
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और वैसे भी लोकसभा चुनाव में जहां शिंदे वर्सेस ठाकरे हुआ है, शिंदे ही फायदे में रहा है।
इनका खुद का वोट तो बचा ही नहीं। अब लोकसभा का धीरे धीरे जैसे जैसे ये हुए हैं वैसे पूरा जो वोट है वो चला गया है इनके पास से, निकल गया है। तो ये स्थिति तो इनकी पूरी खराब ही हुई है ना। और भाई हमारे अजीत अंजुम और रवीश कुमार के क्या हाल है? आप कह रहे थे रवीश कुमार जी जो है वो बहुत बुरी हालत में है, क्या हो गया है उनको?
<laughs> नहीं, मैं तो मैं अभी दरअसल मैं काफी दिनों के बाद रवीश का चैनल देख रहा था, मतलब दो तीन हफ्ते के बाद मैंने उसके कुछ वीडियो देखे पिछले, पूरे देखे नहीं वीडियो, केवल देखा क्या क्या बना रहा है वो। तो आजकल वो कभी सुनीता विलियम्स पे बना रहा है, कार महंगी क्यों हो गई है, और वो जो सेबी वाली है उस पे पांच एपिसोड बनाए उसने। पिछले तीन हफ्ता में जो हफ्ते में मैंने ये जो आकलन किया है, उसकी रीच बहुत गिर गई है और बहुत अब तक का जो सबसे खराब परफॉर्मेंस है इसके चैनल की, रवीश की, वो इस समय है। और पिछले तीन हफ्ता में चार या पांच वीडियो हैं जिन्होंने वन मिलियन क्रॉस किया, जिसके एक करोड़ दस लाख साठ हजार सब्सक्राइबर हों, जो आज मैंने देखा था जिसका लास्ट इनके, उसके लिए आप समझिए कि अगर कोई वीडियो भी वन मिलियन से कम चल रहा है तो बहुत बुरी हालत है।
इतनी खराब परफॉर्मेंस है उनके वीडियोस की। पाँच लाख, सात लाख, आठ लाख, नौ लाख, इससे ऊपर कोई वीडियो नहीं जा रहा है। तो मैं यही बताना चाह रहा था, उस उस मेरा मतलब यही था जो मैंने इसका आकलन किया कि एक तो ज़्यादा इशू इस तरह के मिल नहीं पा रहे हैं जिस पे आप कर सकें। अब इशू ऐसे हैं कि जैसे कोलकाता वाला चल रहा है, आरजी कर मेडिकल कॉलेज वाला, उसे बनाओगे आप तो उसमें जो भी चीज बनाओगे आपके खिलाफ ही जाएगा। उसमें आप चाह के भी ममता बनर्जी के समर्थन में कुछ नहीं कह सकते, वहां टारगेट बन जाओगे। तो इसलिए सुनीता विलियम्स और कार महंगी हो गई हैं, और वहाँ पे जो कश्मीर श्रीनगर का कॉलेज है वहाँ पे उसकी प्रॉपर्टी का क्या मामला चल रहा है, पता नहीं, इस तरह के आलतू फालतू के सहारा में जिनके लोगों के पैसे फंसे हुए हैं उनके पैसे वापस नहीं आ रहे हैं, तो कुछ सामाजिक सरोकारों की तरफ ज्यादा मुड़ते हुए नजर आ रहे रवीश कुमार।
<laughs> और हमारे अजीत भाई क्या हाल है?
हो सकता है कुछ दिनों में, कुछ दिनों में यही बात कहने अजीत भाई तो हरियाणा, वो तो हरियाणा के अलावा कुछ छू ही नहीं रहे हैं, इंटरव्यू पे इंटरव्यू लिए जा रहे हैं हरियाणा के।
अजीत
अभी हो सकता है कि फील्ड में निकल जाएं धीरे धीरे, अब थोड़ा सा कुछ दिन के बाद। ये तो मैंने पहले ही घोषणा कर दी थी कि ये कलकत्ता नहीं जाएगा, वहां उतरेंगे तो इनको पकड़ लेंगे लोग एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही, तो वहां तो हिम्मत है नहीं इनके जाने की, कलकत्ता वगैरह में कवरेज करके आते। हरियाणा जाएगा वो, गाजियाबाद में वसुंधरा में कहीं रहता है अपना, वहीं हाईवे पे निकलेगा और शाम को एक दो गांव की कहीं कवरेज करके फिर घर लौट आएगा। यही काम करेगा जीत अंजुम, वही कर रहा है।
मई में
उसकी भी बड़ी खराब रीच है, बहुत खराब गिरावट है उसकी भी वीडियोस में, व्यूज में आप देखो चाहे।
मई में मई में रवीश कुमार के 163 मिलियन व्यूज थे, आज 55 है।
हम्म हम्म
<laughs> आपकी बात तो सही।
तो मैं तो मैं तो कह रहा हूं आप देखो कहां पे गया है चैनल, कितना नीचे गया है।
चलिए आज के कार्यक्रम को अब यहीं पर विराम देते हैं। सभी दर्शकों को बहुत धन्यवाद, Harsh Kumar जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार।